Special portfolio उनका health and education है वो हर वक्त हमारे साथ में थे जब मंजाब में थे और सिंध गवर्मेंट में भी काफिक साथ दिया खुसुसान गवर्नर कामरान खांतिसोरी साहब ने दिल खोल के इस्तिकबाल किया और मेरे देखबाल की जो मेरा तसवर था पाकिस्तान आने के पहले किया जो मुझे इस्तिकबाल मिलेंगा मेरे इसाब से वो दस गुना ज्यादा था जो लोग की महबत जो मेरे जहन में थी क्योंके मैं कई पाकिस्तानों को कई सालों से मिल रहा हूँ गल्फ कंट्रियों में चाहिए दुबे हो, चाहिए साओधी हो, खतर हो, यू के हो, से कुड़ों यह हजारों पाकिस्तान हैं से मिलता था, तो तस्वर था कि पाकिस्तान हैं तो जो इस्तिक्बाल मिलें गां, लेकिन उससे दस गुना ज्यादा मिला, अल्हम्दलिल्ला, और जो गवर्मेंट ने इं कुल को का स्टेट गेत पे चुका हूं, लेकिन यहां जो इंतिजाम किये वो कुछ एक अलग लेवल का था, वो मुझे लगता है, ज्यादा ही ख्यार रख रहे थे मेरा, और मुझे अफ्सोस हो रहा था कि अफिसरां इतने घंटे साथ में थे, और माशालला दस बारा गाड यहां, फिर दो अम्विलेंट्स, एक फाया ब्रिगेड, तो यह उनकी महब्बत थी, शायद जरूरी था नहीं, लेकिन उनकी महब्बत थी कि वो चाहते थे कि पूरा महफूज रखे इस ट्रिप को, और उसके लिए में शुकर गुजार हूं, पाकिस्तान तो ऐसे एक बार में आया था, उनोफिशली प्राइविट विजिट के अपर, जब मैं तकरीर नहीं करता था, 1991 में, परस्नली कुछ लोग को मिलने के लिए, लेकिन इवर उफिशल फर्स्ट विजिट है, जाम में तकरीर किया, और अहम्दुलिल्लाह, जो तमन्ना थी, सालों की, कई सालों क वो पूरी हुई, देर थी, लेकिन माशालला, देर थी लेकिन जिस तरीके से लोगों ने इस्तिक्बाल किया, और खुसूसन जितने मधभी इदारों ने, मैंने सेकडोर टॉर की, मैं लास्ट तीस साल की मेरी जो जिन्दगी ए दावती मैदान की, जब मैं फर्स्ट टॉर क और ये तीस साल हो गए, ये तीस साल में सेकडो विजिट कियाओं में कई मुमालक की है, लेकिन इस लियास से ये जो पाकिस्तान का दोरा था, जब मैं दिगर मधभी इदारों को विजिट किया, इतना अच्छा लगा, कि सब लोग ने दिल खोल के इस्तिक्बाल किया, और जो मुहबत इदार की, वो मुझे दुसरे कोई मुलक में नजर नहीं है, और हम जानते हैं कि मुसल्मान के कई डिफरिंट इदारे है, मसलख है, फिरिके है, लेकिन इस बॉंडरी को तोड़ते हुए, जो कुरान मजीद की आयत जो आला ताला फर्माते हैं, सुर इमरान में सुरान मुबर तीन आयत में बेक सुतीन में, वहां तसी मुभी अबलिला जम्यो अला ताफर्रकु, कि अल्ला की रस्ती को पकड़ो और आपस में नबटो, तो उसका इदार, ये ट्रिक में मुझे महसूस हुआ, कि किस तरीके से, जब, सिर्फ क्योंकि मैं दाई हूँ, ये ने देखा कि जाकिर किदर से आ रहा है, या कुण से मसलक से उसका वास्ता है, क्योंकि वो दाई ही अल्ला का, दिल खोल के मिरे इस्तिक्बाल किया, और ये ही चीज़ है, जो अल्ला और अल्ला के रसूल की बात, जो मुसल्मान को एक कर सकते हैं, तो ये पाकिस्तान का जो दौर था, मुझे कई सालों से आना था, लेकिन जब मैं तक्रीर करने लगा, तो हाला के हुझे से, इन्विटेशन तो सेक्र आए, लेकिन जब मैं हिजरत की, इंडिया से मलेशिया उतर जाया, और जब 2019 में मैंने डिसाइट किया कि इंडिया वापिस नहीं जाना है, तो इस वक्त मैंने सोचा अभी पाकिस्तान जिजरत करने का समय आ गया है, तो उसके में रिसाइट किये थे, आने के लिए, अक्टोबर 2020 को, लेकिन अनफॉर्चुनेटली, कॉविट आ गया, इसलिए वो ट्रिप पस्पोन हो गए, और अभी 2024 में मैं ज़र हूँ, हाला कि जब मेरा दोरा होता है, तो एक या दो हफ्ते के लिए होता है, तो जब इंविटेशन आया, चार हफ्ते का, तो मैं बोला, इंशालला क्योंकि काफी लोग मिलना चाते हैं मुझे, तो यहाँ वक्त ज्यादा देने पड़ेंगा, लेकिन, यहाँ आने के पहले, इतन सेकड़ो इंविटेशन आये, ना ही सिर्फ मजभी और्गनाइज़ेशन से, यूनिवर्सिटी से, लोगों से, और यहाँ आने के बाद उसकी तादाद और बढ़ गए, अगर मैं पूरा साल भी यहाँ बिताओं, तो मुंकिन ही नहीं के दस विसद भी वस इंविटेशन को में कबूल कर पाओं, यूनिशी प्लान था सिर्फ तीन सिटीज को विजिट करना, कराची, लाहोर और इस्लामबाद, लेकिन इनुटेशन इतने आये, कि फिर हमने सियाल कोट और फैसलाबाद को भी हमारे ट्रिप में, इंफ्लूट कर गिया, ऐसे इनुटेशन तो काफी शेरो से है, नामने लेना चाहता हूं, सब कोने से मुझे लगता है, जो में जानता मिने तो इसे सिटीज है, वहां से भी आने लगे, इंविटेशन, और सब लोग कहते हैं, यहां आईए, आपकी धर्वत है, हम आपको सुनना चालते हैं, तो यह मौबत है कि माशालला काफ और यह जो मौबत थी, उसे देखके माशालला, अहम्दलिल्ला दिल खुश हो गया, कि मुसल्मान जो तादाद में रच्चर सुनने के लिए आए, और जो इदारे में इस्तिक्बाल के, और अहम्दलिल्ला जो कॉपरेशन और सपोर्ट जो पाकिसान हुकुमत से मिली, जो स लगता है मुझे वो एक स्टेप आगे के, देखने के लिए के मैं यहां महफूज हूँ, मुझे तो बहुत अमन महसूस हो रहा था, मुझे लगता नहीं था कि सब चीज़ की दरवत थी, लेकिन वो हो सकता है कि ज्यादा इतियात ले रहे थे, और उसके लिए मैं शुक्त इसके लिए इन्शालला उनको अजर मिलेंगा अल्ला के तरफ से, क्योंकि मेरा आखरी दिने और चंद घंटों में इन्शालला अफसोस हो रहा है कि आखरी दिने, आदसी हो गईगी पाकिस्तान में रहने की, ताला ताला से अल्ला ताला शुक्र गुजार हूँ, क्या ये ये जो पाकिस्तान का दोरा में रहा था, दोजार चौबीस में, वो बहुत कामना है भी रहा, और इन्शालला उमीद है कि हम इस कुरान का पैगाम है, वातस्यमू भी अब्लिल्ला जब में उल्ला ताफर कूँ, कि हम आपस में अल्ला के रस्ती को मजबूती से पकड़े, और आपस में नबटे, और जितना हम कुरान पे अमल के रहेंगे, उतना हमें सफलता मिलेंगे उस दुनिया में और आखरत में, इसके साथ मैं ये जो मिले शॉर्ट ओपनिंग रिमार्स कटम करता हूँ, और प्रेस को अगर कोई सवाल आ थे तो इन्शालला उसका जवाब तो आखरत मुल्क ये जो तो मिलेंग ऑार, तो अखरत दोओए ओमार्सक्तर ऐ अंत्रों। पर आज मुझूद हूँ, उजर पच्छे में मुझे इसकार स्टूरेट ऑफ के लेवर, एहमद वार, एक्टेक्स निया मैसेश, क्वेस्टन यह है कि मुसलें इतने सारे फिर्कों में 2 बटे कोई, तो यह सब कुछ खतम कैसे होगा, यूनिटी कैसे होगी, प्रॉफिट पिस्टन की इताया थे के, 72 बटेक्स वोटेट, तो यह सब कुछ कैसे खतम होगा, और इन का क्या होगा, यह इस दे क्वेस्टन आप मैसाँ, और सेकंदी माई क्वेस्टन, एक सार्ट एक सार्ट टाइम, उसके बाद कूछ सकते है, भाई साब के बेटे ने सवाल किया, वह अधीस जो कोट कर यह तिरमेदी की, अधीस 171 ने, जो अल्ला की दून ने फर्माया कि 73 फिर्की होंगे, अल्ला की दून ने फर्माया होंगे, नहीं का के बनाओ, उनकी पेशन गोई थी, का जिस तरीके से यहॉद में 73 फिर्के, इसायत में 대표 सी 20 फिर्के, इस्लाम मेंahu 29 फिर्के होंगे और उसमें से एक फिर्का सही होना वह जो जो जमा के साथ है, जो अल्ला के रसूल के साथ है, जो अ्मल कर रहा है अलाख राय। मेरे देश्क शूराण नम्बर छो आयत नम्बर 158 वंफिफटी नायं में ते फिर्किय कम बनाओ उर अल्लफ ठालि फर्माद ते लिगे केशल духов? अगर को therapies बनाता है तो आपको इस्के कोई लिना देना है अपका जो एक विए अपका जो सवाल था, यह फिरके कैसे फिरके कैसे खत्म होगी कुरान के आयद एस सुर इमरान की सुरा नमढ़ तीन, आयद नमभे एक सुट तीन में वा तसीमो भी हब लिलाई जो में वालाता नसा फर्कू कि अल्ला की रसी को मजबूती से पकड़िये अल्ला की रसी है कुरान और सही हदिस तो हर मुसाल मान अगर कुरान और सही हदिस पे अमल करने लगे तो ये फिरके मिड़ जाई हैं असोस की बात है कि मुसल्मान कुरान को पढ़ते है तो भी सिर्फ अर्भी में पढ़ते है अगर अर्भी जबान आपको आती है तो अच्छी बात है लेकि अर्भी जबान नहीं आती है तो अर्भी जबान के साथ आप उसका तर्जुमा भी पढ़िए अगर आपको अर्दू में माराते तो अर्दू में पढ़िये अंग्रिदी पे माराते तो अंग्रिदी में पढ़िये तो अगर हर मुसल्मान कुरान को समझ के पढ़ेंगा और उस पे अमल करेंगा तो अक्सर फिरके हड़ जाएंगे क्योंकि हम Qur'an को समझ के नहीं पढ़तें कुर्ण में क्या लिखा है वो आम मुसल्मान नहीं जानता इसी लिए फिर्के बनते हैं कुर्ण को समझ के पढ़ेंगे और अल्ला की रगए पर आदिस के परामल करेंगे तो इंशालला हम मुसल्मान फिर से दुनिया की छोटी पे ल हो तो फुटबॉल की तरह लोग लाट मारते हैं या लुक डाउन अपाउं कि कि हम कुरान हदीस से दूर होगे इन्शाला वाप इस नद्रीक आएंगे तुम चोटी को पोचेंगे दुनिया के आपको सार में आपको सार में आपको खोशन देते हैं और आपको शुरिया भी रादर से नहीं कि आप यहां तश्रीक लाएं और मैं इसके साथ अपने मौसर नवासी साहब दफर साहब भारत साहब और बिलार नवानी साहब को भी खराजित तहसीन प्रेश करता हूं यह सारे आपको शाना बे और यह अपने तहसीन आपको पाकिस्तान नाएं हमारी बड़ी खौई थी आपको देखें आप समिरें और मैं यह समता हमके बारी बक्षिश के दिए आप बनेंगे इंशाब्दा मेरा स्वाल आप से यह है आप पाकिस्तान में रहे माशना आपकी बहुत अच्छे अधास में माशना नाजी होई किसका आपने अपने अलबाद में खिर भी दिया तो पाकिस्तान में कोई आप यह शक्सित रहे जिसे आप ना मिले हूं और दूसरा मैं आपसे पेश्की माज़त चाहता हूं कि फरसीर के वाज़े से कोई बिहान आपका मेरी नाज़र से नहीं हो रहा चूंके पूरी दुनिया में आपको देखा जाता है सुना जाता है तो फरसीर के वाज़े से आप क्या कहेंगे और इस एक जिमनी सवार है कि गोज़ा पिश्मीर में और परसीर में आपको पता है जर्म हो रहा है एक एक साल दो साल पुछले बाएसाब ने बाएसाब में पूचा ऐसा है कोई शक्स बजग गया पाकिस्तान मजिस से आपने नहीं मिल एक हूँ तू बोलू लाखों है क्रोरों है मैं जिनको मिला तो च ये वक्त की किल्नत होने के वज़े से हम रातिया दो दो तीन दिन में तक लोग को मिल रहे थे तो पूचे एक शक्स बताएजिए से नहीं मिले तो लाखों में ना हुए इंशालला इंशालला उमीद है कि जो लोग मुझसे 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 मुझ करेंगे जाते हैं कि दूसरा सवाल है कि फलिस्टीन का जो आज महमला है और जो उम्मत की हाल है उसका हल क्या है मैंने तक्रीक ही है इस मौजू पे जिसका जिसका मौजू है 15 पॉइंट एक्शिन प्लान फ़र दो मुस्लिम उम्मा आस पालेस्टीन कॉस इस इसमें पंदरा नुक्ते मुस्लिम उम्मा के लिए इसमें फलिस्टीन का हल है यह लंबी तक्रीर है जो मैंने अंग्रीजी में दी है लेकिन उर्दू में उसका ख्लासा कर चुका हूं है यह अगर आप दिखेंगे तो उसमें आपको डीटेल मिलेंगे जहां तक कि आपने कहा कश्मीर का पुरा मैंने सवाथ सुना ने लेकिन जो कश्मीर की जो हालत है ठीक है हम देखते हैं हमसलमानों को कई जगा यूमेंन रेटों हो राइचन हो रहा है तक चाहकंट में हो चाहे चीन में हो चाहरे रोगंगाब में हो अगर मुसल्मान इसका हल वोई है तो 15 पॉइंट देन वह हल है 15 पॉइंट एक्षिन प्लान सब के लिए हल है हम मुसल्मान बटे होई है अगर मुसल्मान एक हो जाएंगे तो इंशाला कोई हमें फुटबॉल की तरह नहीं लाथ मारेंगा जो जूमेंन राइट्स वोयलेशन मुसल्मान की खिलाफ प्रसूसल उसकी वज़े ही है अगर मुसल्मान एक हो जाएंगे और अल्ला और अल्ला की रसी को मजबूती से पकड़ेंगे तो इन्शालला इन्शालला हम फिर से और यह वक्त आएंगा अल्ला ताला फ़र्माते कुरान मजजिद में तीन जगावें सुरे तोबा सुरा नमबर र्नो आयत नमबर 300 सुरे फता सुरा नमर 48 आयत नमर 28 और सुरा सफ सुरा नमबर 61 आयत नमबर 9 हुआ लजी अर्सल रसूल हुब रुदा वदीन अल्हक लियूज ही रवा अल्दीन कुले तब आल्ला ने भीज़ा अपने पैगंबर मुम्मस अल्ला अल्हक को दीन अल्हक के साथ ताके वो सारे मदाहिब पे गालिब हो चाहे वो इसायत हो, यहुदियत हो, हिंदुएजम हो, बुज़िजम हो, सेकलरिजम हो, एथियजम हो, सोशिलिजम हो इसलाम इस डिस्टाइड तो सुपसीड और कुले मास्टर देमोर और अल्ला ताला दो जगा कहते है कितना भी मुश्रिक न चाहेंगे कितना भी गेर मुस्लमान न चाहेंगे, और यह जगा कहते है, अल्ला वकफा बिल्लाई शहिदा और अल्ला शहादत के लिए काफी है तो यह अल्ला का वादा है, कि हमरा दीन गालब होगा और सही हदीथ में भी इसका दिकर आता है, कि क्यामत के पहले मुस्लमान साथ साल तक पुरी दुनिया पे हकुम करेंगे, और शरियत के, वो है कि हम मुस्लमान को भी यह दिखना चाहिए, अल्ला ने वादा दिया तो, अल्ला सुमाना उतल का आपको मेरी जरुतीन है, अल्ला अकेले काफी है, अल्ला हमको मुका दे रहे, कि आप कुरान और हदीथ पे चलते हैं कैने, अल्ला को तो हमारी धरुतीन है, हमें किया जो अल्ला तालो को अगर फलस्तीन का हल करना है, हो तो एक सेकंड में कुन फेकुन हो सकता है, अल्ला ताला इम्चान ले रहे हमारा, जो फलस्तीन पे हो रहा है, वो फर्दे किफाय कर रहे हम क्या कर रहे है, Excellent Marks से पास होएंगे है हम फेल हो जाएंगे हम क्या खर रहे उनसे ज्यादा हमारा हम दियान है फलिस्टिन को देखे लगता है सिर्फ एक ही मुल्क पुरे दुनिया में आज़ाद है वो फलिस्टिन है बागी सब occupied है